अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार दोस्तों। कुवैत से कुछ latest update है सभी प्रवासी को लेकर के देख लेते हैं। यहाँ पे कुवैत से जो पहली अपडेट है, बता दें कि कुवैत के अंदर नॉर्मल वर्किंग डेज स्टार्ट हो चुका है। जिनका भी सिविल आईडी पेंडिंग में था, civil ID office the public authority of man power के तरफ से बताया गया है कि अभी ये ऑफिसेज बिल्कुल नॉर्मल तरीके से काम करेगा। पिछला जिनका सिविल आईडी अभी तक नहीं मिला है वो लोगों का सिविल आईडी जल्द ही मिल जाएगा। उनके अलावा जो भी नया वीज़ा लगा है, जिनका सिविल आईडी के लिए अप्लाई करना है तो वो भी ऑनलाइन सिविल आईडी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। कम से कम दो तीन दिन या फिर वन वीक के अंदर उनका सिविल आईडी रेडी हो जाएगा। यानी कि दोस्तों इस टाइम कह सकते हैं कि जिस तरीके से पहले सिविल आईडी या फिर वीज़ा का काम होता है वैसे ही अभी ओपन हो गया है। मिनिस्ट्री ऑफ कुवैत के तरफ से बताया गया है कि government return to normal working hours from today, यानी कि तेरह तारीख संडे से सभी कुछ कुवैत के अंदर नॉर्मल तरीके से कामकाज स्टार्ट हो चुका है। कुवैत के अंदर दोस्तों नॉर्मल कामकाज होने के बावजूद अभी तक मिनिस्ट्री ऑफ कुवैत के तरफ से जो विजिट वीज़ा है, फैमिली वीज़ा है, जिनके बारे में अनाउंसमेंट किया गया था, लेकिन फाइनली अभी तक अप्रूवल नहीं दिया गया है। जो भी अपडेट आता है मिनिस्ट्री ऑफ कुवैत से नया वीज़ा को लेकर के दोस्तों आपको इस चैनल पे मिल जाएगा। कुवैत से अगली अपडेट दोस्तों वेदर को लेकर के है। बता दें कि कुवैत में जो लोग भी रहते हैं, मालूम है कि कुवैत में कई दिनों से धूल भरी हवाएं चल रही है। इनको लेकर के कुवैत का जो मौसम विज्ञान है मोहम्मद करम ने कहा है कि रविवार को भी यानी कि तेरह तारीख को भी हल्की छूट-फूट बारिश जारी रहेगी और बताया गया है कि कुछ गरज के साथ कई एरिया में ज़्यादा भी बारिश हो सकता है। पंद्रह से पैंतीस किलोमीटर प्रति घंटा के बीच होंगी। बता दें कि ये धूल मिट्टी इराक से आने वाली धूल के कारण कुछ क्षेत्रों में ज़्यादा होगा और कहीं पे कम भी होगा। जो लोग भी कुवैत के बॉर्डर एरिया पे काम करते हैं या फिर सऊदी या फिर यूएई बॉर्डर पे काम करते हैं, उनके लिए काफ़ी दिक्कत हो सकता है। तो दोस्तों ये कुवैत से कुछ latest update था। कुवैत से सभी खबर देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।